स्टुडेंट पोइम लेंड करने के बाद हम स्टार्ट करेंगे हल्दीस एडवेंचर तो हल्दीस एडवेंचर को लर्ण करने के लिए हम स्टार्ट करेंगे डी वर्ड्स हमारे D-Words है जिराफ, G-I-R-A-F-F-E जिराफ मींज एक अनिमल सर्प्राइज्ड, S-U-R-P-R-I-S-E-D सर्प्राइज्ड मींज आश्चर्य चोखित अड्वेंचर, A-D-V-E-N-T-U-R-E अड्वेंचर मींज कुछ सासिक वंडर्फुल, W-O-N-D-E-R-F-U-L वंडर्फुल मींज अदभूत प्लेग्राउंड, P-L-A-Y-G-R-O-U-N-D प्लेग्राउंड मींज खेलने का मैदान हल्दी स एड्वेंचर वन मौर्नी एज्दीर वाक्ट तो स्कूल सुबे सुबे हल्दी चब स्कूल जा रही थी तो उसे जिराफ मिला तो जिराफ वर बिग ग्लासिस एंड हैंड बुक इन हीज हैंड जिराफ ने बड़े बड़े ग्लासिस पहने थे और हाथ में बुक पकड़ी थी जिराफ मुस्कुराता है और कहता है गुड मौर्निंग हल्दी हल्दी लुक्ट अप एट हीम आई एम सोरी तो स्टेर शी सेड बट आई हैव नेवर मिट जिराफ लाइक यू हल्दी जिराफ के सामने देखती है और कहती है सोरी मैं आपको घूर रही हूँ बट मैंने आपके जैसा जिराफ इसके पहले कभी नहीं देखा माई नेमी स्माईली सेड जिराफ जिराफ केहता है मेरा नाम स्माईली है वेनेवर यू सी मी यू विल स्माईल जिराफ केहता है कि जब तुम मुझे देखोगी तब तुम स्माईल करोगी हल्दी वोस सर्प्राइस्ट एंड हैपी टू हल्दी आश्चरे चकित हो जाती है और साथ में खुश भी हो जाती है Then she remembered that she would be late for school हल्दी को याद आता है कि उसे तो school जाने में देरी हो रही है So, she said to the giraffe, वो जिराफ को कहती है I would love to talk to you, but I must rush to school or I will be late वो जिराफ से कहती है कि मुझे तुम से बात करने में बहुत अच्छा लग रहा है But मुझे school जाने में देरी हो रही है तो मुझे जाना पड़ेगा The giraffe said, not if you ride on my back, if you climb on my back, I will run so fast that you will feel you are flying to school The giraffe कहता है कि क्या तुम मेरी back पे write करोगी तुम मेरी back पे bed जाओ, मैं ऐसा fast running करूंगा और तुम्हे school पहुचा दूंगा कि तुम्हें लगेगा कि तुम तो उड़के school पहुच गई Do you go to school every day? जिराब कहता है कि क्या तुम रोज स्कूल जाती हो Yes, said Haldi Haldi कहती है हाँ मैं तो रोज स्कूल जाती हूँ I go to school on Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday Haldi कहती है मैं तो Monday to Friday रोज स्कूल जाती हूँ On Saturday, I play game at school और शनी बार को हम स्कूल में games खेलते है What do you do in school? asked जिराब जिराब कहता है कि तुम स्कूल में क्या करती हो I learn about the stars, the birds, the trees and the animals Haldi कहती है कि हम तो स्कूल में stars के बारे में, trees के बारे में, birds के बारे में, animals के बारे में पढ़ती है That is good, said the जिराब जिराब कहता है वो तो बहुत अच्छा है I love books too मुझे भी books बहुत पसंद है They are lots of fun Books हमें बहुत पन देती है Now jump on my back, I will take you to school अभी तुम जम करके मेरी back बे आजाओ, मैं तुमें school ले जाता हूँ Haldi then jumped on the giraffe's back And found that she could see so many things from the top Haldi jump करके giraffe की back पे जाती है और वहाँ उपर से उसको बहुत ज्यादा things यानि की चीज़े दिखाई देती है And before she knew it, she had reached the school और उसे पता भी नहीं चला की वो स्कूल के playground में कब पहुँच गई She climbed down, वो नीचे उतरती है When she turned back to thank the giraffe And वो पीछे मुटती है giraffe को thanks बोलने के लिए She found that he had gone away तब तक तो giraffe जा चुका होता है Oh, Haldi thought, what a wonderful adventure I have had Haldi सोचती है कि कितना अधभूत adventure था यह मेरे लिए Friends, unit learn करने के बाद हम स्टाट करेंगे exercise Reading is fun यहाँ पर हमें दीए गए है question First question is Where was Haldi going? Haldi कहां जा रही थी? Haldi was going to school Haldi school जा रही थी Next question है Why did Haldi stare at the giraffe? Haldi giraffe को क्यों घूर रही थी? Haldi stared at the giraffe because she had never seen giraffe like that before It's wearing big glasses and was holding a book क्योंकि Haldi ने एसा जिराफ पहले कभी नहीं देखाता जिसने बड़े बड़े चश्में लगाये थे और हाज में बुक पकड़ी थी Third question is How did she reach school? Haldi school कैसे पहुची? Haldi reached at school riding on the giraffe Haldi giraffe के पीच के उपर बैच कर school पहुची Next Let's stop First question is How do you go to school? आप school के से जाते हो? Bike में जाते हो? Cycle में जाते हो? When में जाते हो? वो आपको लिखना है Second question is What do you wear to school? आप school क्या पहन के जाते हो? वो आपको लिखना है Third question is Have you ever seen anything strange on your way to school? Talk about it क्या आप जब स्कूल जाते हो? तब रास्ते में आपको कुछ strange होते हुए दिखा है? उसके बारे में आपको लिखना है Say loud हम इस spelling को loudly learn करेंगे Pedal, Saddle, Cradle, Down, Clown, Sound, Round School, Pool, Rule, Cool, Tool Next है Let's color Find the share यहाँ पर हमें यह 3 shape दी गई है And color them आपको जो shape यहाँ पर जो color में दी गई है यहाँ पर यह snack के अंदर आपको उसी color में यह shape को color करना है ओके?